Aamir Khan की ब्लॉकबस्टर फिल्म dangal में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट नजर आई suhani bhatnagar का महज उन्नीस साल की उम्र में निधन हो गया। दरअसल सुहानी को एक रेयर बीमारी थी जिसके इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। उन्हें दवाओं का रिएक्शन हुआ था जिससे उनके शरीर में पानी भर गया था। सूत्रों के मुताबिक एम्स में चल रहे इलाज के बीच में आई कॉम्प्लिकेशंस के चलते उनका निधन हुआ। ये कोई पहली बार नहीं है जब किसी हस्ती ने बीमारी या इलाज के दौरान बेवक्त दुनिया को अलविदा कह दिया। साउथ की पॉपुलर एक्ट्रेस आरती की भी लिपोसक्शन के दौरान कम उम्र में ही जान चली गई थी। वहीं एक कन्नड़ एक्ट्रेस के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। दूसरी ओर अपनी फिटनेस के लिए अलग पहचान रखने वाले सिद्धार्थ शुक्ला की भी हार्ट अटैक से अचानक मौत हुई थी। आज के इस वीडियो में एक नजर डालेंगे उन सेलिब्रिटीज पर जो कम उम्र में ही बेवक्त मौत के शिकार बन गए। नमस्कार, मेरा नाम है लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji. चिरंजीवी के साथ फिल्म इंदिरा में नजर आई एक्ट्रेस आरती का न्यू जर्सी में महज इकतीस साल की उम्र में निधन हो गया था। दरअसल आरती अग्रवाल साउथ में बेहद पॉपुलर थी, लेकिन वजन बढ़ने के चलते उन्हें फिल्मों में काम नहीं मिल रहा था। मोटापे से छुटकारा पाने के लिए आरती न्यू जर्सी में लिपोसक्शन करवाने के लिए गई थी। छह जून दो हज़ार पंद्रह को आरती का लिपोसक्शन होना था, लेकिन सर्जरी के बीच में उन्हें सांस लेने में तकलीफ होने लगी। सर्जरी के दौरान ही उन्हें हार्ट अटैक आ गया, जिसके चलते उनकी मौत हो गई। उनकी मौत के एक दिन पहले ही पांच जून को उनकी फिल्म रानम टू रिलीज हुई थी। वहीं सत्तर अस्सी के दशक की मशहूर एक्ट्रेस smitapatil का तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को महज इकतीस साल की उम्र में निधन हो गया था। मौत से महज पंद्रह दिन पहले स्मिता ने पहले बेटे प्रतीक बब्बर को जन्म दिया था, लेकिन डिलीवरी के बाद ही स्मिता पाटिल की तबीयत बिगड़ती जा रही थी। बारह दिसंबर को उन्हें तेज बुखार आया और खून की उल्टियां होने लगी। कुछ घंटों बाद उनकी तबीयत में सुधार आया जरूर, लेकिन अगले ही दिन तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को अचानक उनकी मौत हो गई। मौत के समय वो कोमा में थी। डॉक्टर्स ने उनकी मौत का कारण डिलीवरी कॉम्प्लिकेशंस बताया था। आपको बता दें कि मौत के बाद स्मिता की दस फिल्में रिलीज हुई थी। ऐसा ही एक किस्सा है कन्नड़ पॉपुलर एक्ट्रेस चेतना का। एक्ट्रेस चेतना का महज बाईस साल की उम्र में निधन हो गया था। दरअसल साल दो हज़ार बाईस में चेतना राज ने बेंगलुरु के एक निजी अस्पताल में प्लास्टिक सर्जरी करवाई थी। सर्जरी के दौरान आई कॉम्प्लिकेशंस के चलते उनके लंग्स में फ्लूइड भरने लगा था। डॉक्टर्स की लापरवाही से सर्जरी के दौरान ही सत्रह मई दो हज़ार बाईस को चेतना का निधन हो गया। इनके अलावा अपने जमाने की पॉपुलर एक्ट्रेस नरगिस की पैंक्रियाटिक कैंसर से मौत हो गई थी। एक्ट्रेस होने के साथ साथ नरगिस राजनेता भी थी। दो अगस्त उन्नीस सौ अस्सी को राज्यसभा सेशन के दौरान वो बेहोश हो गई थी। शुरुआती इलाज में डॉक्टर्स ने कहा कि उन्हें पीलिया है। इलाज के दौरान पता चला कि उन्हें पैंक्रियाटिक कैंसर है। न्यूयॉर्क में हुए कैंसर के इलाज के बाद नरगिस को भारत लाया गया। हालांकि दोबारा तबीयत बिगड़ने पर उन्हें ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया। इलाज के दौरान दो मई को नरगिस कोमा में चली गई थी, जिसके अगले ही दिन तीन मई उन्नीस सौ इक्यासी को उन्होंने दम तोड़ दिया। आग से डर लगने के चलते नरगिस की आखिरी ख्वाहिश थी कि उन्हें जलाया नहीं दफनाया जाए। नरगिस की मौत के चौथे दिन उनके बेटे संजय दत्त की पहली फिल्म रॉकी का प्रीमियर हुआ था। सात मई उन्नीस सौ इक्यासी को हुए प्रीमियर में नरगिस के लिए एक सीट खाली छोड़ी गई थी।
इन सब के अलावा अपने जमाने की सबसे खूबसूरत एक्ट्रेस मानी जाने वाली madhubala का भी महज पैंतीस साल की उम्र में निधन हो गया था। madhubala अपने करियर के पीक पर थी जब उन्नीस सौ उनहत्तर को उनकी तबीयत खराब रहने लगी थी। इसी साल उन्हें पीलिया हो गया था। जब उनके खून की जांच करवाई गई तो पता चला कि उन्हें हिमेट्यूरिया नाम की एक बीमारी है। उनका इलाज ही चल रहा था कि बाईस फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को देर रात उन्हें दिल का दौरा पड़ा। कई घंटों की जद्दोजहद के बाद तेईस फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को सुबह साढ़े नौ बजे madhubala ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। ऐसा ही एक दिल तोड़ने वाला किस्सा है मशहूर सिंगर केके का। केके को इकतीस मई दो हज़ार बाईस को अचानक हार्ट अटैक आ गया, जिससे उनका निधन हो गया। दरअसल केके कोलकाता के कॉन्सर्ट में परफॉर्म करने गए थे। कॉन्सर्ट के बाद होटल आते ही उनकी तबीयत बिगड़ने लगी। होटल पहुंचते ही वो बेहोश हो गए और उनकी टीम उन्हें तुरंत कोलकाता रिसर्च इंस्टीट्यूट ले गई, जहां डॉक्टर्स उन्हें बचा नहीं सके। रात दस बजकर तीस मिनट पर उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। ऑटोप्सी रिपोर्ट में बताया गया था कि उनके हार्ट में अस्सी प्रतिशत ब्लॉकेज थी। इनके अलावा Balika Vadhu show fame actor Sidharth Shukla का दो सितंबर दो हज़ार बाईस को हार्ट अटैक से निधन हो गया था। एक्टर मौत से पहले बेहद फिट थे और एक दिन पहले ही वर्कआउट कर कर घर आए थे। देर रात उन्हें बेचैनी महसूस हुई, जिसके बाद उन्होंने अपनी मां से पानी मांगा। अगले दिन वो उठे ही नहीं। आपको बता दें कि सिद्धार्थ ने टीवी इंडस्ट्री में पॉपुलैरिटी हासिल करने के बाद हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया फिल्म से बॉलीवुड डेब्यू किया था। मौत के चंद महीने पहले ही उन्होंने बिग बॉस तेरह में जीत हासिल की थी। ये बिग बॉस हिस्ट्री का सबसे पसंदीदा सीजन रहा था। इस विषय में आप क्या समझते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.